दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले मतलब तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखने वाले Sharjah C B F S T ten की जो मैच है BG BG versus F A L की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखने वाले। दोस्तों, आपको एक बात ज़रूर बता दूं, काफ़ी मुश्किल था ये तीन टीम्स बनाना, क्योंकि यहाँ पे क्रेडिट तो बराबर है लेकिन प्लेयर ही कुछ मतलब इतने अच्छे नहीं है ज़्यादा यहाँ पे कि हमें टीम बनाते बनाते तीन टीम्स बनाते बनाते काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में आ, आ, पड़ गई थी। अब मैं आ, आप आ, टीम के अंदर आ चुका हूँ, तो अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना किसको नहीं लेना, आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, आपने अगर अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर जाकर घंटी की बेल पर जाके ऑल पर क्लिक करके कर दीजिएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं माई टीम पर क्लिक करके, और यहाँ पे पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास कुल मिला के चार ऑप्शन है कीपिंग में, लेकिन तीन ही जो है ऐसे है जो प्लेइंग इलेवन में भी शामिल है और तीनों ने अच्छा परफॉर्मेंस भी किया है। लेकिन पहली टीम में मैं तीनों के साथ नहीं जाऊंगा। एच ताहिर जो सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं कीपिंग में, और डब्लू बट जिन्होंने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, इन दोनों के साथ मैं इस टीम में जाऊंगा। बैटिंग की अगर बात करें तो यहाँ पे तीन ही ऐसे बैट्समैन हैं जिनको लेने की इच्छा हो रही है और बाकी किसी और का परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, तो मैं तीनों टीमों में हो सकता है यही तीन रखूँ। You Khan of course काफ़ी खतरनाक परफॉर्मेंस कर रहे हैं, टी जावेद ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, और तीसरे है जे जनार्दन, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा है। तो आपको एक बार ज़रूर दिखा देता हूँ मैं। बाकी इसके अलावा किसी ने भी एक को छोड़ दिया जाए तो किसी ने भी तीस से ज़्यादा पॉइंट नहीं दिए। किस कई मतलब प्लेयर तो प्लेइंग इलेवन में ही शामिल नहीं है, और कई तीन ही प्लेयर है जो प्लेइंग इलेवन में शामिल है। एक ने सत्रह पॉइंट, एक ने सत्ताईस पॉइंट और एक ने थर्टी थ्री पॉइंट दिए, सत तैंतीस पॉइंट दिए। तो इसके अलावा ये तीन जो बल्लेबाज मैंने लिए, इसके अलावा हम कोई और लेंगे ऐसा मुझे लगता तो नहीं है। अब चलते हैं ऑलराउंडर्स पर। तो यहाँ पे मैं अभी इस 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 टीम में सिर्फ तीन ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। ए मलिक, एम अजहर, दोनों के दोनों अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। इसके अलावा भी ऑलराउंडर में और ऑप्शन है, लेकिन हम नहीं ले पाएंगे क्योंकि हमारे पास तीन ही ऑलराउंडर लेने का ऑप्शन है। तो यहाँ पे ए फारूक को मैंने, ओ फारूक को यहाँ पे ले लिया है जो तीसरा ऑलराउंडर है। तो देख सकते हैं तीनों ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, इसीलिए मैंने उनको यहाँ पे शामिल किया है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो देख सकते हैं मैंने इस बार जेड सिद्दीकी को लिया है, उसके बाद मैंने एम अमीन को भी ले लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और इसके बाद मैंने एन बाशा बशर्त को इस टीम में शामिल कर रहा है। तो इस तरह से तीन जो गेंदबाज है उसमें से एक ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, एक ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है और एक ने भी ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस किया है। तो इसके अलावा मैं तीसरा चौथा गेंदबाज यहाँ पे नहीं ले पाऊंगा क्योंकि हमारे पास ग्यारह की टीम हो चुकी है। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है और देख लेना कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कैप्टन बना है एम अजहर को, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है, और यू खान को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, ये भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। चलिए टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास दो कीपर है, एच ताहिर और डब्लू बट। इसके अलावा तीसरा और एक कीपर है, लेकिन इस टीम में मैं उनको शामिल नहीं करूंगा। बैटिंग की अगर बात करें तो यही तीन बैट्समैन जो अच्छे हैं, यू खान, जे जनार्दन और टी जावेद। इसके अलावा कोई और ऑप्शन है नहीं। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो एम अजहर, ओ फारूक और ए मलिक, इस तरह से तीन ऑप्शन मैंने यहाँ पे चूज़ किए जो कि अच्छे खासे हैं और अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर रहे हैं। गेंदबाजी की बात करें तो एम अमीन है, जेड सिद्दीकी है और एन बशत को इस टीम में शामिल कर लिया है। तो देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। ज़रूर कहूँगा इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। दोनों के लिए टीम अच्छी है, ज़बरदस्त है और दोनों में आपको जीत मिल सकती है। अगर आप चाहे तो दोनों लीग भी इस टीम पर लगा सकते हैं। फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो यहाँ पे मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। कैप्टन मैंने यहाँ पे देख सकते हैं एम अजहर को कैप्टन बना रहा हूँ और यू खान को मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट खेल रहे हैं, एक काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेटें निकाल रहा है, विकेटें भी निकाल रहा है और बल अच्छी बल्लेबाजी भी कर कर रहा है और दूसरा काफ़ी खतरनाक बल्लेबाजी कर रहा है, स्ट्राइक रेट भी अच्छा रख रहा है। तो इसी वजह से मैंने एम अजहर को कैप्टन, जो ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट दे सकते हैं, डबल पॉइंट देंगे, इसीलिए इनको कैप्टन बनाया और यू खान को वाइस कैप्टन बनाया जो काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं। तो इस तरह से पहली टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि ज़्यादा अर्निंग वहीं पर होती है। चलिए इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे मैंने तीनों कीपर को शामिल कर लिया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एच ताहिर भी है मेरे पास, डी इजाज को भी मैंने शामिल कर लिया क्योंकि ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, और डब्लू बट को भी मैंने यहाँ पे शामिल कर लिया। तीनों ने अभी तक काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो एक टीम में इन तीनों को लेना काफ़ी अच्छी बात रहेगी, काफ़ी बढ़िया बात रहेगी। बैटिंग पर चलते तो वही तीन बल्लेबाज है, यू खान, टी जावेद और जे जनार्दन। इसके अलावा मैं तीसरा बल्लेबाज ना ही लूँगा और ना ही लेने के बारे में सोचूंगा इस टीम में, तो कम से कम नहीं। इसके बाद ऑलराउंडर पर चलते तो ऑफकोर्स तीन कीपर लेने की वजह से दो ही ऑलराउंडर में ले सकता था, तो मैंने यहाँ पे सबसे बेस्ट दो ऑलराउंडर को चूज़ कर लिया है, एम अजहर और यहाँ पे देख सकते हैं ए हफीज़ अफरीदी। इसके अलावा मैं किसी और को नहीं लूँगा क्योंकि ए हफीज़ अफरीदी को पिछले टीम में हम नहीं ले पाते तो इस टीम में मैं ज़रूर उनके साथ जाऊंगा, क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करे, तो ज़रूर आप इनको ले सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे भी मैंने चेंजेस कर लिए, जेड सिद्दीकी, एस मंशाद, इन दोनों को मैंने यहाँ पे शामिल कर लिया। तो इनमें से किसको मैं नहीं ले पाया था पिछली टीम में, एन बशर्त को भी वापस इस टीम में ले लिया है। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है और देख लेना कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस बार यू खान को पिछले टीम में वाइस कैप्टन बनाया था, इस टीम में मैं उनको कैप्टन बना रहा हूँ और एच ताहिर को वाइस कैप्टन बनाया। तो ये भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं थोड़ा हटके यहाँ पे बनाए हैं मैंने, तीनों कीपर्स को यहाँ पे शामिल कर लिया क्योंकि तीनों कीपर काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है और अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं और कीपिंग भी एक कर सकते हैं, तो इससे हमें ज़्यादा पॉइंट ये दे सकते हैं। एच ताहिर, डी इजाज और डब्लू भट्ट, इस तरह से तीन कीपर है। बैटिंग में वही तीन बैट्समैन है, यू खान, जे जनार्दन और टी जावेद, तीनों के तीनों बेस्ट परफॉर्मेंस कर रहे हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें तो पिछले टीम में तीन ऑलराउंडर थे, इस टीम में दो ही रहेंगे क्योंकि तीन कीपर को हम शामिल कर रहे हैं। एम अजहर और ए हफीज़ अफरीदी को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो यहाँ पे चेंज करने के बाद गेंदबाजी में मैंने तीन गेंदबाज लिए, यहाँ पे भी कुछ चेंजेस कर लिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एस मंशाद को मैंने ले लिया है, जेड सिद्दीकी को लिया और एन बरशाद को फिर से इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो मुझे लगता है ये टीम तो पिछली टीम से भी ज़्यादा अच्छी है, ज़्यादा खतरनाक है, तो इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी बेस्ट टीम है, लेकिन ग्रैंड लीग में ज़्यादा अच्छी अर्निंग होती है, तो इसीलिए मैं सलाह दूंगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा अच्छी टीम है तो इसे ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। लेकिन अगर स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी खासी टीम है और आप ऐसा भी कर सकते हैं, एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग भी इस टीम पर लगा सकते हैं। फिर से अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने यहाँ पे कैप्टन बनाया यू खान को, पिछले टीम में इनको वाइस कैप्टन बनाया था, तो इस टीम में मैं उनको कैप्टन बना रहा हूँ। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो एच ताहिर को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है और अच्छी खासी बैटिंग करते तो है ही, पिछले कुछ सीरीज़ में काफ़ी अच्छे फॉर्म में, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन मैंने बनाया है। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम में अगर देखें तो मैं एक ही कीपर के साथ जाने वाला हूँ, वो है एच ताहिर। इसके अलावा मैं कोई और कीपर नहीं लूँगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने सभी ऑप्शन चूज़ कर लिए। बैटिंग पर चलते हैं तो तीन बैट्समैन वही है मेरे पास, यू खान, टी जावेद और जे जनार्दन। इसके अलावा कोई और बैट्समैन अभी नहीं लेने वाला हूँ मैं, क्योंकि तीसरी भी टीम हो चुकी है मेरी ये। और अब ऑलराउंडर पर चलते हैं तो इस टीम में सबसे ज़्यादा ऑलराउंडर मैं इस, इस टीम में ले रहा हूँ। ए मलिक को भी मैंने ले लिया है, एम अजहर को भी मैंने ले लिया है, ए हफीज़ अफरीदी को भी मैं ले ले चुका हूँ, और आप यहाँ पे चौथे जो है एस मकसूद को भी मैंने यहाँ पे शामिल कर लिया। तो काफ़ी ऐसे ऑलराउंडर्स थे जिनको मैं नहीं ले पाया था, तो यहाँ पे उनको मैं ले रहा हूँ। तो चार ऑलराउंडर, चार ही आप मैक्सिमम ऑलराउंडर ले सकते हैं। तो इस टीम में मैंने उन चारों को शामिल कर लिया है। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं जेड अली को ले लिया है, जेड सिद्दीकी को भी ले लिया है और यहाँ पे एम अमीन को भी ले लिया है। तो इस तरह से तीनों गेंदबाज भी काफ़ी बेस्ट हमने चूज़ कर लिया है। तो ये भी टीम पिछले टीम से भी बेहतर टीम लग रही है और काफ़ी खतरनाक टीम लग रही है। तो इस टीम को भी कंटिन्यू पर क्लिक करके देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आ, मैंने इस टीम का कैप्टन एच ताहिर को बनाया। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी खतरनाक है। और वाइस कैप्टन मैंने यू खान को बनाया, दो ये भी काफ़ी अच्छे हैं। अगर टीम प्रीव्यू करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, फिर से मेरे पास एक कीपर है, यहाँ पे देख सकते हैं एच ताहिर को। इसके अलावा कोई और कीपर मैं नहीं लूँगा क्योंकि ऑलरेडी पहली दो टीमों में मैं काफ़ी ट्राई कर चुका हूँ। तीनों कीपर को भी ले लिया है, एक बार दो कीपर के साथ गया। इस टीम में मुझे ज़्यादा ऑप्शन चाहिए थे ऑलराउंडर में, तो एक ही कीपर को ले रहा हूँ, एच ताहिर को। इसके अलावा मेरे पास बैटिंग में वही तीन बल्लेबाज है, यू खान, जे जनार्दन और टी जावेद। इसके अलावा मैं बैटिंग में आपको पहले ही बता चुका हूँ कि इतना ऑप्शन है ही नहीं कि आप उनको चूज़ कर सके। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे मैंने हर टीम में कुछ ना कुछ चेंजेस कर लिए। एम इस बार तो चार ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ, एम अजहर को ले रहा हूँ, ए मलिक को, ए हफीज़ अफरीदी को, एस मकसूद को। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर है। गेंदबाजी में भी हर टीम में मैंने चेंज कर लिया है। इस बार एम अमीन को लिया है, जेड अली टू को लिया है और जेड सिद्दीकी को लिया है। तो दोस्तों हर टीम काफ़ी ज़बरदस्त बनी है और ये भी टीम काफ़ी खतरनाक बनी है। ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, तीनों टीमों को ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा। आप एक आपकी ये एक टीम कम से कम आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है, या फिर आपको तीनों टीमें आपकी अच्छी रैंकिंग लेकर आए तो वहाँ पे भी आपको प्रॉफिट करके दे सकती है। तो इसीलिए तीनों टीमों को ऑफकोर्स आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ही है। और अगर आप फिर भी स्मॉल लीग के लिए अगर यूज़ करना चाहते हैं तो भी इस तीनों टीमें आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अच्छी और ख़तरनाक टीमें बनी है जो कि आपको अच्छी खासी अर्निंग तो करा के दे ही गई ही। साथ ही साथ हो सकता है कि ग्रैंड लीग भी आपको जिता के दे और स्मॉल लीग तो आपको जिताने ही वाली है। तो चलिए दोस्तों, फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने इस टीम का कैप्टन एच ताहिर को बनाया। अभी तक एक ही टीम में इनको वाइस कैप्टन बना पाया था, यहाँ पे मैं उनको इस टीम में मैं उनको कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी अच्छे बल्लेबाज तो है ही दोस्तों, लेकिन कीपिंग भी कर लेते हैं तो ये भी एक्स्ट्रा पॉइंट हमें दे सकते हैं। वही यू खान को मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, ये भी काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं और काफ़ी ज़बरदस्त खेल रहे हैं, तो ज़रूर आप इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। एक टीम में ऑलरेडी हम उनको कैप्टन भी बना चुके हैं। आप एम अजहर को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं। वाइस कैप्टन इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी एक टीम में हम इनको कैप्टन भी बना चुके हैं, तो ये दोनों ऑप्शन अच्छे रहेंगे वाइस कैप्टन के लिए। तो इसीलिए ये ऑप्शन भी मैंने आपको दिखा दिया है। काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ ज़रूर कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो दोनों लीग्स भी इस पर लगा सकते हैं, एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग, आपको ज़रूर अच्छी अर्निंग होगी दोस्तों। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में वैसे तो नामुमकिन है, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए थे या फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, क्योंकि काफ़ी अच्छी टीमें बनी है और ज़बरदस्त सोच समझ के टीमें बनाई हुई है। तो I hope आपको ये तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें दोस्तों। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए, पिछले प्रेडिक्शन जाके देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे जा रहे हैं। और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो ठीक है दोस्तों, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ से जाके उसे ज्वाइन कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं प्लेइंग इलेवन में तो मैं आपको ज़रूर बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया है और उनकी जगह पे आपको किसको ले सकते हैं। तो इस वजह से आपको टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।